फ्रेंस लवलाइक गार्डन में आपका स्वागत है तो फ्रेंस विंग्टर गार्डन अभी हमारा जन्वरी चल रहा है तो जन्वरी में मैंने थोड़े से प्लांट और एक किये हैं अपने जो अभी मेरे पास नहीं थे तो उन्हीं के आज शॉपिंग आपको दिखा रही हू यह है प्रिमुला इसको प्राइम रोज भी कहते है और इसमें कई कलर आते हैं पर यह थोड़ा है तो मैंने पिंग कलर का एट किया है इसके बाद फ्रेंस यह है एस्टर एस्टर को भी आप जानते होंगे अच्छे से यह बी गुल्दावदी के तरह इसका फ्लावर होता है और यह भी विंटर फ्लावर प्लावर प्लांट है फ्रेंस काफी सुन्दर कलर आते हैं इसमें तो यह एस्टर का एक कलर मैंने एट किया है उनके पास और कलर नहीं थे मुझे थोड़ा डार्क में चाहिए था मगर फिलाल मुझे यह पिंक शेड लग रहा है वाइट और प पास नहीं है क्योंकि वह मेरे खुद के सीड है मैंने उनको लगाए है तो मुझे पता था मैंने अच्छे से इनके फ्लावर मैं तक इनको आप मैं से जून तक भी इंसे फ्लावर आप ले सकते हो अगर बारिश लेट होती है और बचा लेते हो तो फिर और आगे तक ही करते हैं तो कि ड्विलम यहांपर है कि मिमुलस यह को मंकी फिलावर वी कहते हैं तो इसको मैंने दिखाने के रोका था ताफिंट हो रहे है को मैं रहलू है तो मैं हटा दूंग यह अक्स Ama कृट है तरे पर रेड नहीं इस नहीं था तो मैंने ये शेड में लिया हूँ है बहुत हैवी फ्लावरिंग करता है फ्रैंस पूरा पिटूनिया की तरह जिस आप प्लांटर में इसको लगाओगे वह पूरा ये भर जाता है से यहां पर यह सिल्वर डस्ट का प्लान है फ्रैंस इसमें लेखिए कितना सुन्दर वह नहीं थे फ्लावर नहीं थे तो कलर नहीं पता चल रहा था इसलिए मैं फ्लावर वाला लाई हूं और बाकी बड़ भी है इसमें तो अच्छा प्लांट है यह और यह काफी सस्ते हैं फ्रेंट्स विंक्टर के जो प्लांट है यह सब बहुत कम रेट में हैं 15 रुपे 20 नहीं देते हैं तो मुझे तो यहां कहार बहुत अच्छे रेजनेबल प्लाइज में यह मिल गया है तो आप ज़रूर लिजे एस्टर और कैलंडूला और के मिमूलर्स यह प्राइम रोस यह भी काफी अच्छा प्लाइंट है हमारा काफी लॉंग लास्टिंग है अच्छे जब आप नर्स्री जाते हो विजिट करते हो अब यह आ रहे क्योंकि ये लेट विंटर फ्लावरिंग ही शुरू करते हैं और यहाँ पर मैं ये इनके जो मुझाए हुए फ्लावर है ना इस्ट्रीन फ्लावर को हटा रही हूँ कि ये बहुत खराब लग रहे और मैं आपको क खराब करेगा प्लांट को और इस तरह की वीड्स भी आप हटा दीजे यहां पर यह सब मैं इसको अभी साफ कर लूँगी जिसे कहीं हमारा प्लांट हेल्दी रहे और यह सारे सुखे फूल भी मैं हटाऊंगी और फूल को आप खीच कर मत हटाईएगा यह पीछे जो चैंप इस पर जाएगी नर्जी तो कोई फाइदा नहीं होगा आपको हटाने का तो इस तरह से इसको मैं साफ कर लूँगे अभी एस्टर ठीकी है और यहां पर यह मैंने एक गुड़हल हाइब्रीड गुड़हल फ्रेंस है यह औरेंज कलर का और यह उनके पास एक ही था तो मुझे काफी कम उन्होंने दे दिया जैनवरी में फ्रेंट्स आप इंडोर फ्रांस को और इन प्लांस को जो पेरेनियल हमारे प्लांस है इनको आप काफी कम रेट में आपको मिल जाएंगे अभी क्योंकि अभी विंग्टर फ्लावर ही सब लगा रहे हैं इम ही की भरमा है और अभी मैंने इसको एट कर लिया है और उसके बाद उपर से और मल्टी ब्रांचे से इसमें तो यह बहुत हेल्दी प्लांट है आप हमेशा इस तरह देख के लाईए और बहुत अच्छा रहेगा आपको प्लांट हेल्दी रहेगा अगर आप इस तरह से देखकर लाते हो और बाकि इसमें तो सड़ी गली पत्तियां हैं थोड़ी बहुत हो भी हटा दूंगी बाकि विंग्टर में आपको फंगस से बचाना रहता है तो यह आप यह कर लीजे और बाकि यही मेरी छोटी सी शॉपिंग थी नर्सी की सिक्स प्लांट से फ्रेंस और इनकी रिपॉ अगर कुछ नया दिखता है तो इसको एड करने का मन करने लगता है जैसे मेरे पास अभी एस्टर नहीं था मैंने सीडलिंग की है बहुत चोटे हैं प्लांट पता नहीं उनकी फ्लावरिंग इतनी लेट कैसे हो गई अभी तो मौसम ही काफी बढ़िया है तो आप भी अभी सैप्लिंग और सीडलिंग बिल्कुल मत लगाईए सीडलिंग और सैप्लिंग भी मत लाइए आप ये तयार प्लांट लाइए अब इन प्लांट को नर्स्री पर पूरी तरह तयार है और वही सही भी रहेगा इनको अगर अभी सैप्लिंग लाओगे तो फ्लावरिंग बहु लाने चाहिए तो फ्रेंज बाई बाई हैपी गार्डनिंग और यह प्लांट्स में पास नहीं थे और इसलिए मैंने इनको एड़ किये हैं तो बाई बाई फ्रेंज हैपी गार्डनिंग